Hello friend, welcome in Pharmapidia classes. हम फार्मास्यूटिकल एनालिसिस पढ़ रहे थे और फार्मास्यूटिकल एनालिसिस के अंदर हमने पहला जो लेक्चर था वो फार्मास्यूटिकल एनालिसिस का इंट्रोडक्शन था, जिसके अंदर हम क्या-क्या पढ़ते हैं, फार्मास्यूटिकल एनालिसिस की एप्लीकेशंस क्या है और इसके अंदर कौन-कौन सी टेक्निक्स के बारे में पढ़ते हैं, क्या-क्या चीज़ें होती है, वो सब चीज़ें हमने पहले लेक्चर के अंदर कवर की थी। उसके बाद जो लेक्चर दूसरा था वो यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी के ऊपर था। इसके तीन लेक्चर थे और यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी मैंने पूरा कंप्लीट किया था, सारी चीज़ें बताई थी यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी के बारे में। वो जो चीज़ें मैंने बताई थी वो मैक्सिमम कॉम्पिटिटिव एग्जाम में वहीं से ही क्वेश्चन आता है। आज हम एक और टेक्निक पढ़ेंगे एनालिसिस की, वो है IR spectroscopy टेक्निक। ये हम इंस्ट्रूमेंटल एनालिसिस पढ़ रहे हैं। वहाँ में मैं पहला मैंने यूवी इंस्ट्रूमेंट के बारे में आपको बताया, आज हम पढ़ेंगे IR spectroscopy के बारे में। बहुत ही अच्छी टेक्निक है। तो ये जो आईआर टेक्निक है इसका नाम ये है कि इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोस्कोपी। तो जब मैंने आपको पहला जो लेक्चर बताया था उसमें मैंने बताया था जब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जो हमने पढ़ा था, मैंने बोला था इसको वेवलेंथ के बेसिस पे हम अलग-अलग वेव को क्लासीफाई कर सकते हैं। जिस जैसे कि सबसे जो कम वेवलेंथ रहती है उसको हम बोलते हैं गामा रेडिएशन। उसके बाद जो रेडिएशन आती है वो एक्सरे पढ़ा था, फिर हमने पढ़ा था यूवी, फिर हमने विजिबल देखा था। विजिबल के बाद जो मैंने रेडिएशन बताई थी वो थी आईआर। तो ये जो आईआर रेडिएशन है, तो किसी ऐसी टेक्निक जिस टेक्निक के अंदर हम ये रेडिएशन यूज करते हैं किसी कंपाउंड के आइडेंटिफिकेशन के लिए, तो उस टेक्निक को हम बोलते हैं IR spectroscopy. अब हम सबसे पहले क्या देखेंगे कि IR spectroscopy की जो रेंज क्या-क्या है। अगर हम लैम्डा में इसकी वेवलेंथ पता करें तो कौन-कौन किस वेवलेंथ से कहाँ तक आईआर आती है, तो इसके ऊपर रैंडमली क्वेश्चन आता है। तो आईआर रेडिएशन को थ्री टाइप में क्लासीफाई किया गया है। एक वो आईआर जो इस यहाँ पे जो विजिबल के नज़दीक वाली जो आईआर है वो हम रेंज पढ़ेंगे, फिर ये मिडल आईआर रेंज पढ़ेंगे, फिर एक फार आईआर पढ़ेंगे जो आईआर की दूर वाली रेंज है। तो देखो ये आईआर की रेंज है, ये वेवलेंथ के बेसिस पे क्लासीफाई की गई है। एक आईआर वो जो नियर विजिबल है, ये वाली, ये नियर विजिबल यहाँ पे आती है, यहाँ पे। तो ये जो नियर विजिबल है वो कितनी है, zero point eight to two point five micrometre, ये है नियर विजिबल आईआर। इसके बाद जो मिडल आईआर है वो है two point five to fifty micrometre. तो ये रेंज आपको ज़रूर याद रखनी है, 2.5 से 50 माइक्रोमीटर जो रेंज है वो है मिडल आईआर की। फिर फार आईआर, तो फार आईआर कहाँ है, 50 टू 1000 माइक्रोमीटर, ये है फार आईआर जो ये नीचे रेंज लिखी है और ये वेवलेंथ बताता है। और मैं बात करूँ जब अपने इंस्ट्रूमेंटल एनालिसिस में जो कंपाउंड आइडेंटिफिकेशन में जो आईआर रेंज यूज की जाती है वो हमेशा मिडल आईआर रेंज ही यूज की जाती है। तो ये जो रेंज है 2.5 से 50 माइक्रो, ये स्पेशली यूज़ की जाती है इंस्ट्रूमेंट के लिए, किसी कंपाउंड के आइडेंटिफिकेशन के लिए। और जो ये IR spectroscopy है उसमें हमने वेवलेंथ की रेंज तो पढ़ी पढ़ी, बस उसके साथ कई बार एग्जाम में पूछते हैं कि वेव नंबर कितना है, तो वेव नंबर के बेसिस पे भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है। पूछते हैं कि नियर विजिबल आईआर की आईआर का वेव नंबर कितना होगा, मिडल आईआर का वेव नंबर कितना होगा और फार आईआर का वेव नंबर कितना होगा। तो वेव नंबर क्या है, तो वेव नंबर है, वेव नंबर को वी बार से इसे डिफाइन करते हैं। वेव नंबर क्या है, वन अपॉन लेमडा। जो ये अपनी ये लेमडा वेवलेंथ है, इसको जब वन से डिवाइड करेंगे तो वेव नंबर आएगा। हम आईआर में वेव नंबर इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि आईआर की जो टेक्निक है वो स्पेशली वेव नंबर को ही मेजर करती है, तो इसीलिए हमें वेव नंबर याद करना पड़ता है। पूछा जाए एग्जाम में कि कौन सी टेक्निक में वेव नंबर का यूज किया जाता है, तो हम आईआर बोलेंगे। अगर मैं लेमडा का पूछूं तो यूवी स्पेक्ट्रोस्कोपी है। पर आईआर में क्या चेक किया जाता है, वेव नंबर को, परसेंटेज ऑफ ट्रांसमिटेड उसका प्लॉट होता है वेव अपॉन वेव नंबर, फिर वेव नंबर के साथ उसका प्लॉट रहता है। आगे हम सब चीज़ें देखने वाले हैं, तो इसलिए हमें वेव नंबर भी याद करना पड़ेगा। तो आपको लेमडा भी याद करनी है और वेव नंबर भी याद करना है, और एग्जाम में देखना है कि एग्जामिनर क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, वेव नंबर पूछ रहा है या लेमडा। तो हम वेव नंबर देखेंगे तो वेव नंबर क्या है, तो देखो वेव नंबर मैंने यहाँ लिखा है, ये है wave number twelve thousand five hundred to four hundred four thousand centimetre inverse. तो वेव नंबर की यूनिट क्या है, सेंटीमीटर इनवर्स है। क्यों है सेंटीमीटर इनवर्स, तो देखो V bar upon one upon lambda, lambda की यूनिट क्या रहती है, सेंटीमीटर, तो वेव नंबर क्या होगी, सेंटीमीटर इनवर्स रहेगी। तो याद रखना कि जो नियर विजिबल आईआर का जो वेव नंबर है वो कितना है, twelve thousand five hundred to four thousand centimetre inverse. फिर इसके बाद है मिडल आईआर, तो मिडल आईआर का कितना है, four thousand to two hundred centimetre inverse. इसके बाद पूछेंगे फार आईआर का कितना है, तो two thousand to ten centimetre inverse. तो ये जो रेंज है ये क्या है, फार आईआर की। अब ये आईआर का प्रिंसिपल क्या है वो अभी हम देखने वाले हैं, बट मैं जस्ट आपको बताता हूँ। होता क्या है कि जो मॉलिक्यूल्स रहते हैं वो मॉलिक्यूल्स के अंदर बहुत सारे बॉन्ड रहते हैं बिटवीन एटम, एटम के साथ क्या रहते हैं, बॉन्ड रहते हैं। तो वो जो बॉन्ड बड़े फ्लेक्सिबल रहते हैं, उनके अंदर कुछ वाइब्रेशनल फ्रिक्वेंसी रहती है। तो होता क्या है, जब हम आईआर रेडिएशन से पास कराते हैं उस सैंपल से, तो आईआर रेडिएशन की जो फ्रिक्वेंसी मैच हो जाती है अपने बॉन्ड के फ्रिक्वेंसी के साथ, तब एक सर्टेन अमाउंट एक एनर्जी एब्जॉर्ब होती है। उसी एनर्जी को डिटेक्टर क्या करता है, मेजर करता है। तो यही आईआर का प्रिंसिपल है। तो कई बार एग्जाम में पूछते हैं कि क्वेश्चन कि IR spectroscopy क्या करती है, तो ये मेजरिंग करती है रिफ्लेक्शन को भी, इमिशन को भी और एब्जॉर्प्शन को, तीनों को ये क्या करती है, मेजर करती है।
अब जो मैं आपको चीज़ बताऊंगा वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो ये है कि IR spectroscopy का सबसे ज़्यादा यूज़ कहाँ किया जाता है। तो IR spectroscopy का सबसे ज़्यादा जो यूज़ किया जाता है वो है फंक्शनल ग्रुप डिटेक्शन में। मतलब किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर जो मेजर जो फंक्शनल ग्रुप है उसका डिटरमाइन हम किस टेक्निक से करते हैं, तो वो IR spectroscopy से करते हैं। और ये एग्जाम में बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। सिंपल सा एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि इनमें से कौन सी टेक्निक है जिसका यूज़ फंक्शनल ग्रुप डिटेक्शन में किया जाता है। ऑप्शन में यूवी रहेगा, एनएमआर रहेगा, मास रहेगा और आईआर रहेगा। तो आपको आंसर आईआर करना है और ये आपको याद रखना है। फंक्शनल ग्रुप का मतलब क्या हुआ, जैसे किसी कंपाउंड के अंदर ये कार्बोनाइल ग्रुप है तो ये क्या है, फंक्शनल ग्रुप है। नोमेनक्लेचर यहीं से स्टार्ट होता है। जैसे किसी कंपाउंड में ओ एच ग्रुप है या फिर किसी कंपाउंड में सब मतलब मिथाइल ग्रुप है, ट्रिपल बॉन्ड है, तो ये सब क्या फंक्शनल ग्रुप है। तो ये जो फंक्शनल ग्रुप है इनका डिटरमाइन कौन करेगा, IR spectroscopy से होता है। अब हम देखेंगे कि IR spectroscopy वाले जो कंपाउंड रहते हैं उनमें उनके क्या करेक्टरिस्टिक रहते हैं, मतलब आईआर एक्टिव कंपाउंड कौन से हैं, कौन से ऐसे कंपाउंड है जो आईआर से हम डिटरमाइन कर सकते हैं। तो हम वैसे कंपाउंड डिटरमाइन करेंगे जिनका क्या रहता है, डाइपोल मोमेंट रहता है। जो पोलर कंपाउंड रहते हैं और जिनका क्या रहता है, डाइपोल मोमेंट रहता है, उन्हीं कंपाउंड को हम आईआर से डिटरमाइन करेंगे। जिनका डाइपोल मोमेंट जीरो रहता है उनका हम आईआर से डिटरमाइन नहीं कर सकते। जैसे कि एग्जांपल में एन टू है, तो ये एन टू है, सी एल टू है, ऑक्सीजन है, ओ टू है, ये जो सारे नीचे लिखे हैं जिनके डाइपोल मोमेंट क्या रहते हैं, जीरो रहते हैं, तो उनको हम आईआर में चेक नहीं कर सकते। तो आईआर इनएक्टिव कंपाउंड है, ये आपको याद रखना है। या फिर जो पोलर कंपाउंड है उन्हीं का ही हम डिटेक्शन कर सकते हैं आईआर के अंदर। डाइपोल मोमेंट किसको बोलते हैं, तो ये आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा, आपने चार्ज का जो सब्सटीट्यूशन रहता है वो सब चीज़ें आपने देखी होगी, नहीं तो आप पढ़ सकते हो कि डाइपोल मोमेंट किसको बोलते हैं। अगर फिर भी आपको नहीं समझ में आता तो आप कमेंट करके बताना, मैं आपको बता दूंगा डाइपोल मोमेंट किसको बोलते हैं। तो जो डाइपोल एक्टिव कंपाउंड रहते हैं जिनका डाइपोल मोमेंट रहता है वही आईआर में डिटेक्ट होते हैं, जो डाइपोल इनएक्टिव है वो डिटेक्ट नहीं होते हैं। तो ये एग्जाम में बहुत फेमस क्वेश्चन आता रहता है कि चार कंपाउंड देंगे, उनमें से एक, एक ऑप्शन में ऐसा रहेगा कि एन टू लिखा रहेगा या फिर ओ टू लिखा रहेगा, बोले कि इनमें से कौन सा आईआर इनएक्टिव है, तो मतलब एन टू रहेगा, ओ टू रहेगा, सी एल टू रहेगा, तो वो आई, I R inactive compound है। अब हम आईआर का प्रिंसिपल देखेंगे। प्रिंसिपल बहुत ही इम्पोर्टेंट है आईआर का। तो प्रिंसिपल क्या है, तो सिंपल सा आपको मैं प्रिंसिपल बता देता हूँ। देखो, कोई भी कंपाउंड रहता है, सपोज करो ये कार्बन एटम है, इस एटम के साथ जो बॉन्ड बनाए हुए है, कोई ए एटम है और कोई बी एटम है, तो ये जो बॉन्ड बनाते हैं सेंट्रल एटम के साथ, तो ये रिजिड बॉन्ड नहीं रहते, ये बड़े फ्लेक्सिकल फ्लेक्सिबल बॉन्ड रहते हैं, ये वाइब्रेट करते रहते हैं। कभी आगे पीछे थ्री डी डायमेंशन में देखोगे तो ये हमेशा कुछ रोटेशन भी करते हैं ये बॉन्ड, और वाइब्रेशन भी करते हैं, हल्के से वाइब्रेट होते रहते हैं। इसीलिए आपने हाइजन हाइजनबर्ग का प्रिंसिपल भी देखा होगा, उसमें पढ़ा होगा। ये जो बॉन्ड होते हैं ये क्या करते हैं, वाइब्रेशन, इनके अंदर एनर्जी रहती है, तो ये जो वाइब्रेट करते रहते हैं, एक एनर्जी रहती है, एक फ्रिक्वेंसी रहती है। तो होता क्या है कि जब हम, इसका सिंपल सा प्रिंसिपल है कि जब हम आईआर रेडिएशन पास करते हैं ऐसे मॉलिक्यूल के अंदर, तो इनकी जो बॉन्ड की जो वाइब्रेशन फ्रिक्वेंसी है वो मैच हो जाती है आईआर के फ्रिक्वेंसी के साथ। तब क्या होता है कि एनर्जी एब्जॉर्ब होती है। वो जो एनर्जी एब्जॉर्ब होती है उसमें क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन जो ये होते हैं एटम, ये लोअर लोअर स्टेट से हायर स्टेट में चले जाते हैं और फिर कुछ टाइम बाद वो इमिशन करते हैं रेडिएशन को। उसी रेडिएशन को क्या करती है, आईआर डिटेक्टर मेजर करता है। तो हर जो कंपाउंड है वो अलग सर्टेन अमाउंट की एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, उसी के बेसिस पे हम उनके फंक्शनल ग्रुप या उन मॉलिक्यूल या सब्सटेंस को आइडेंटिफाई करते हैं। तो यही इसका प्रिंसिपल है। प्रिंसिपल क्या है, सिंपल सा प्रिंसिपल है, when the frequency of IR radiation is match with the natural frequency of vibrational of molecule या एटम, उसके बॉन्ड के वाइब्रेशन एनर्जी के साथ मैच हो जाती है, तो क्या होता है कि एब्जॉर्प्शन होती है रेडिएशन, उसी रेडिएशन की वजह से लोअर ऑर्बिट से हायर ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र होता है और उसके बाद जो एनर्जी रिलीज होती है उसी को मेजर करता है। ये सिंपल सा इसका प्रिंसिपल है। तो इतना ही अब आपको याद रखना है और यही एग्जाम में लिखोगे तो भी इजीली आपको नंबर मिल जाएंगे। अब हम देखेंगे कि IR spectroscopy में जो आईआर रेडिएशन यूज की जाती है, जिसमें मैंने आपको बताया था कि near to visible IR, middle IR और फार आईआर। तो जो मिडल आईआर है वही यूज की जाती है और वो मिडल आईआर पूरी यूज़ नहीं की जाती, उसमें भी कुछ ही रेंज वाली आईआर यूज़ की जाती है। जैसे मैंने आपको वहाँ बताया था 2.5 से 50 माइक्रोमीटर वेवलेंथ वाली आईआर यूज़ की जाती है, पर एक्चुअली जो एनालिटिकल पर्पज़ में जो आईआर यूज़ की जाती है वो कहा कितनी तक है, 2.5 से 25 माइक्रोमीटर की यूज़ की जाती है। ये है लेमडा। अगर वेव नंबर की बात करें तो कितनी है, 4000 से 400 सेंटीमीटर इनवर्स वाली ही आईआर यूज़ की जाती है। ये है एनालिटिकल पर्पज़ में जो आईआर यूज़ की जाती है उसकी ये रेंज। तो अभी आपको पता चल गया कि आईआर की कौन सी रेंज एनालिटिकल पर्पज़ में यूज़ की जाती है। अब हम क्या करेंगे, ये जो एनालिटिकल पर्पज़ में जो रेंज यूज की जाती है इसका भी क्लासिफिकेशन करेंगे, इसको भी हम तोड़ेंगे। जैसे कि सपोज करो ये 4000 सेंटीमीटर इनवर्स है और बीच में हम लिखते हैं 1500 सेंटीमीटर इनवर्स और यहाँ पे हम लिख रहे हैं 700 सेंटीमीटर इनवर्स। आईआर की रेंज वैसे 400 सेंटीमीटर इनवर्स से चालू होती है एनालिटिकल पर्पज़ पर हम यहाँ से लिख रहे हैं 700 से 700 सेंटीमीटर इनवर्स और यहाँ पे है 1500 सेंटीमीटर इनवर्स और यहाँ से है 4000 सेंटीमीटर इनवर्स। अब ये जो 700 से 1500 के बीच में जो आईआर की जो रेंज है, ये जो वैल्यू है, इसको हम बोलते हैं फिंगर प्रिंट रीजन। और ये एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि फिंगर प्रिंट रीजन आईआर कौन सी रेंज में रहता है, वेव नंबर में पूछे तो 1500 centimetre inverse to 700 centimetre inverse. अब जब 15 सेंटीमीटर 1500 सेंटीमीटर से ऊपर जाते हैं 4000 की ओर, देखो 1500 से 4000 की ओर जाते हैं, इसको बोलते हैं फंक्शनल ग्रुप रीजन। तो यहाँ पे जो 1500 से 4000 के बीच में जो भी पीक आती है वो स्पेशली फंक्शनल ग्रुप की पीक आती है, जिसके अंदर स्ट्रेचिंग दो टाइप की होती है, बेंडिंग वाइब्रेशन, स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन। तो स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन की जो पीक है सबसे ज़्यादा आती है फंक्शनल ग्रुप रीजन में। अब ये क्या है हम आगे देखेंगे अभी। और ये जो फिंगरप्रिंट रीजन क्या है, तो ये एक ऐसा रीजन है कि जब आईआर किसी कंपाउंड का बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड आ रहा है, हमें समझ में नहीं आ रहा है, कंपाउंड को हम आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे हैं, तो हम क्या करेंगे उसको फिंगरप्रिंट रीजन में देखेंगे। तो फिंगरप्रिंट रीजन में क्या रहता है कि वो स्पेक्ट्रा इजीली क्या होता है, डिफ्रेंशिएट हो जाता है, हमें पता चल जाता है इजीली कि ये जो कंपाउंड है क्या है। जैसे कि सपोज करो एक कंपाउंड है, दो कंपाउंड इनकी स्टडी कर रहे हैं, तो उन दोनों कंपाउंड में क्या है कि बहुत ही स्मॉल लेवल का चेंज है, मतलब बहुत छोटा सा दोनों के बीच में चेंज है, बाकी ऑलमोस्ट आइडेंटिकल कंपाउंड है। तो उनका जो स्मॉल चेंज है उनका भी ज़्यादा सिग्निफिकेंट डिफरेंस आएगा स्पेक्ट्रा में, कहाँ पे, फिंगरप्रिंट रीजन में। तो इसीलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फिंगरप्रिंट रीजन, क्योंकि यहाँ पे हम कॉम्प्लिकेट जो स्ट्रक्चर रहते हैं उनको इजीली डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं। फिंगरप्रिंट रीजन क्यों बोला है, क्योंकि हर इंसान का अलग अलग फिंगर, भले जुड़वा भाई हो, ट्विंस हो, बट उनका फिंगरप्रिंट कभी एक नहीं हो सकता, क्योंकि फिंगरप्रिंट एक स्मॉल चीज़ को भी चेंज दिखाता है, तो इसीलिए इसको फिंगरप्रिंट रीजन बोला गया है। तो आईआर में क्वेश्चन आता है कि फिंगरप्रिंट रीजन की वैल्यू क्या है, तो वो है 700 centimetre inverse to 1500 centimetre inverse. पूछा फंक्शनल ग्रुप रीजन कौन सा है, तो 1500 सेंटीमीटर इनवर्स से 4000 सेंटीमीटर इनवर्स के बीच में जो रीजन रहता है उसको बोलते हैं फंक्शनल ग्रुप रीजन, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप अच्छे से याद रखना। अब हम देखेंगे कि आईआर का जो स्पेक्ट्रा रहता है वो किसके बीच में रहता है। तो देखो यहाँ पे मैंने लिखा है ये आईआर का स्पेक्ट्रा कुछ इस टाइप का रहता है। तो यहाँ पे देखो वेव नंबर है और यहाँ पे परसेंटेज ऑफ ट्रांसमिटेड। तो ये क्वेश्चन आता है कि आईआर का स्पेक्ट्रा किसके बीच में प्लॉट होता है, तो परसेंटेज ऑफ ट्रांसमिटेड और वेव नंबर। वहाँ आप वेव लेंथ भी लिखा रहेगा, वेव लेंथ में यूवी का आता है एब्जॉर्बेंस और वेव लेंथ के बीच में, बट आईआर का आता है वेव नंबर के, इसीलिए हम स्टार्टिंग में वेव नंबर की वैल्यू भी याद कर रहे थे, तो इसलिए हमने याद किया। अब एक क्वेश्चन आता है कि हुक्स लॉ जो आता होता है हुक्स लॉ वो कहाँ पे यूज होता है, वो आईआर के अंदर यूज होता है। इसका मेन काम रहता है वाइब्रेशन, नेचर ऑफ वाइब्रेशन को कैलकुलेट करना, कितने टाइप के वाइब्रेशन रहेंगे वो सब इसमें कैलकुलेट करना पड़ता है इस हुक लॉ से। इसका फॉर्मूला ही देख लो, वैसे इसके बारे में पूछते नहीं है क्वेश्चन एग्जाम में। इतना याद रखना है कि हुक्स लॉ किसके रिलेटिव है, तो वो है आपका IR spectroscopy के। तो क्या है Hooke law, V equal to one upon two pi ये root K upon mu, micro mu जो भी बोलो। तो ये के क्या है, फोर्स कांस्टेंट है, और म्यू क्या है, रेडियस है दो एटम के बीच की। वैसे कोई पूछता नहीं है, बट याद रख लो कि हुक्स लॉ रहता है आईआर के अंदर। अब मैंने अभी आपको बताया कि हुक्स लॉ से हम क्या करते हैं, नेचर ऑफ वाइब्रेशनल फ्रिक्वेंसी जो बॉन्ड की रहती है उसकी हम नेचर पता करते हैं फ्रिक्वेंसी का। तो अब ये जो पता करते हैं तो ये नेचर वाइब्रेशनल फ्रिक्वेंसी जो केमिकल बॉन्ड के बीच में रहती है ये किस पे डिपेंड करती है, तो वो mass of atom, chemical bond जिन दो एटम के बीच में बना है उस एटम का मास कितना उस पर डिपेंड करती है, इसीलिए इस फॉर्मूले में मास भी है। इसके बाद फोर्स कांस्टेंट, तो इसीलिए हुक लॉ के अंदर फोर्स कांस्टेंट भी है। फिर ये जियोमेट्री ऑफ मॉलिक्यूल की जियोमेट्री कैसी है और फर्मिक रेजोनेंस कैसा है, इस पर ये क्या करता है, डिपेंड करता है। अब यहाँ एग्जाम्पल लिखा हुआ है नीचे एक अच्छा सा, इसमें लिखा हुआ है कि देखो कि एफ एच जो है उसका एब्जॉर्प्शन हाई एनर्जी एब्जॉर्प्शन रहता है आईआर में compare to O H bond, because fluorine की नेगेटिविटी ज़्यादा रहती है देन ऑक्सीजन, तो ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। अभी जो वाइब्रेशन एनर्जी है इसकी जो वैल्यू रहती है वो वैल्यू रहती है जीरो से वन के बीच में। जब वैल्यू इसकी जीरो से वन के बीच में आती है उसको बोलते हैं फंडामेंटल एब्जॉर्प्शन। जब वैल्यू जीरो से वन के बीच में आती है तो क्या रहता है, जो स्पेक्ट्रा आता है वो बहुत ही इजी रहता है, इजीली हम उसको डिटेक्ट करते हैं। कई बार क्या रहता है, वाइब्रेशन फ्रिक्वेंसी की जो वैल्यू आती है हुक लॉ के अंदर वो जीरो से टू के बीच में आती है, यहाँ एच वी एनर्जी की यहाँ टू एच वी आ रही है। जब वैल्यू पुट करते हैं तब ये आता मान। तो जब ये टू एच वी आता है, जीरो से टू के बीच में आता है, तो वो स्पेक्ट्रा बड़ा कॉम्प्लिकेट रहता है, उसको इजीली हम डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे, उसको इजीली हम पढ़ नहीं पाएंगे। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ता है, फिंगरप्रिंट रीजन का यूज़ करना पड़ता है। अब हम देखेंगे आईआर के अंदर जो वाइब्रेशन रहते हैं, मैंने बोला ना कि जो एटम के बीच में जो बॉन्ड रहते हैं उन बॉन्ड के बीच में एक वाइब्रेशन रहते हैं, वो हमेशा फ्लेक्सिबल रहते हैं, वाइब्रेट करते रहते हैं। तो ये जो वाइब्रेशन होते हैं बिटवीन the bond, इसकी जो एनर्जी फ्रिक्वेंसी एनर्जी आईआर से मैच हो जाती है तभी एनर्जी एब्जॉर्ब होती है, उसी एनर्जी को आईआर का डिटेक्टर क्या करता है, डिटेक्ट करता है। तो अभी करना क्या है कि हमें देखना है कि ये जो वाइब्रेशन है ये कितने टाइप के रहते हैं। तो ये दो टाइप के स्पेशली वाइब्रेशन रहते हैं और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एज आप सब्जेक्टिव एग्जाम दे रहे हो या फिर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम, दोनों में ये बहुत बार पूछा जाता है। तो ये जो वाइब्रेशन है ये दो टाइप के रहते हैं कि स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन है, दूसरा है बेंडिंग वाइब्रेशन। अभी जो स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन क्या है, बेंडिंग वाइब्रेशन क्या है, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। अब जैसे कि स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन है तो इसमें क्या रहता है कि जो ये सपोज करो ये एटम ए है और ये बॉन्ड बना रहा है किसी एटम बी से, तो होता क्या है कि ये बी एटम कभी नज़दीक आ रहा है इस ए एटम से, कई बार कभी बाहर जा रहा है, स्प्रिंग की तरह नज़दीक आ रहा है बार बार और फिर बाहर दूर जा रहा है ए एटम से। तो ये जो बॉन्ड लेंथ में जो चेंज हो रहा है इसी को हम स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन बोलते हैं। तो ये क्या बोलता है, change in the bond length. तो ये भी दो टाइप के होते हैं स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन, एक होता है सिमेट्रिकल, दूसरा होता है एसिमेट्रिकल। तो अभी हम स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन पढ़ रहे हैं। स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन में क्या होता है, बॉन्ड लेंथ का चेंज होता है। जो सेंट्रल एटम है उससे जो दूसरा एटम जो बॉन्ड बना के बैठा है वो एटम क्या करता है, कई बार सेंट्रल एटम के नज़दीक आता है वाइब्रेशन के थ्रू, कई बार दूर जाता है। तो इसकी इसी को बोलते हैं स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन। इसमें दो टाइप के होते हैं, एक होता है सिमेट्रिकल स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन, दूसरा होता है एसिमेट्रिकल स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन। इन दोनों में क्या डिफरेंस है वो भी अभी पढ़ेंगे। सेकंड है वो बेंडिंग वाइब्रेशन। तो बेंडिंग में क्या रहता है, बॉन्ड एंगल के बीच में चेंज होता है। यहाँ ऊपर वाले में बॉन्ड लेंथ में चेंज हो रहा था, यहाँ पे क्या हो रहा है, बॉन्ड एंगल में चेंज हो रहा है। इसके भी चार पार्ट है, वो सब हम पीछे वाले पेज में पढ़ेंगे। तो ये जो स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन है जो मैंने बताया था, क्या होता है इसके अंदर कि बॉन्ड लेंथ में चेंज होता है। तो ये जो बॉन्ड लेंथ में चेंज हो रहा है ये भी दो टाइप का होता है, एक सिमेट्रिकल, दूसरा होता है एसिमेट्रिकल। तो सिमेट्रिकल क्या है, देखो ये सेंट्रल एटम है, इससे ये दो हाइड्रोजन बॉन्ड बना के बैठे हैं। तो होता क्या है कि ये दोनों हाइड्रोजन एक ही साथ क्या कर रहे हैं, सेंट्रल एटम की ओर जा रहे हैं, मतलब बॉन्ड लेंथ कम हो रही है, एक ही साथ क्या आ रहा है, सेंट्रल एटम की साथ जा रहे हैं। या तो एक साथ सेंट्रल एटम की ओर जाएंगे या एक साथ सेंट्रल एटम से दूर जाएंगे, या तो दोनों का जो जो वाइब्रेशन है वो एक ही डायरेक्शन रहता है, या तो सेंट्रल एटम की तरह जाएंगे या सेंट्रल एटम से दूर जाएंगे, पर दोनों का जो चलने का तरीका वो एक ही डायरेक्शन में है। तो उसी को क्या बोलते हैं, सिमेट्रिकल बोलते हैं, क्योंकि एक ही डायरेक्शन में चल रहे हैं। तो देखो क्या लिखा हुआ है, moment of atom with the respect of central atom in same direction. इसके बाद इसी को बोलते हैं सिमेट्रिकल बोलते हैं। दूसरा है एसिमेट्रिकल वाइब्रेशन। इसमें क्या रहता है कि एक एटम तो जाएगा सेंट्रल एटम की ओर, दूसरा एटम कहाँ जाएगा, वो सेंट्रल एटम से दूर जाएगा। तो इस टाइप के जो वाइब्रेशन होते हैं उसको बोलते हैं एसिमेट्रिकल वाइब्रेशन, और इसमें एनर्जी थोड़ी ज़्यादा लगती है। तो क्या लिखा हुआ है देखो, moment of of atom with the respect of central atom is क्या अपोजिट डायरेक्शन, इसमें मोर एनर्जी रिक्वायर रहती है, तो इसीलिए इसको बोलते हैं एसिमेट्रिक वाइब्रेशन। तो हमने क्या पढ़ा, हमने वाइब्रेशन में स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन के बारे में पढ़ा, जिसमें बॉन्ड लेंथ चेंज होती है। उसमें भी दो टाइप होते हैं, एक होता है सिमेट्रिकल होता है, दूसरा होता है एसिमेट्रिकल।
अब हम देखने वाले हैं बेंडिंग वाइब्रेशन। अभी जो बेंडिंग वाइब्रेशन है इसमें क्या हो रहा है, बॉन्ड एंगल चेंज हो रहा है। वहाँ पे बॉन्ड लेंथ हो रही थी, यहाँ पे क्या बॉन्ड एंगल चेंज हो रहा है, मतलब दो बॉन्ड के बीच में जो एंगल है वो चेंज हो रहा है। अब ये भी कितने टाइप के रहते हैं, ये चार टाइप के रहते हैं। एक होता है सीजरिंग। अब ये जो सीजरिंग है इसमें क्या रहता है कि देखो ये सेंट्रल एटम है और इन दो दो इसमें दो हाइड्रोजन बॉन्ड लगे हुए हैं, इनके बीच में क्या रहता है, एक एंगल रहेगा, ये थीटा एंगल है। तो होगा क्या कि ये जो हाइड्रोजन है ये दोनों क्या करेंगे, दोनों नज़दीक आ रहे हैं एक साथ, एक डायरेक्शन क्या आ रहा है, दोनों नज़दीक आ रहे हैं। Two atom move each other with, मतलब एक दूसरे के साथ मूव कर रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है, ये एंगल डिक्रीज हो रहा है। जब ये नज़दीक आएंगे तो एंगल क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। इसी को बोलते हैं सीजरिंग बोलते हैं। दूसरा क्या है वो रॉकिंग। ये रॉकिंग बड़ा इंपॉर्टेंट है। दूसरा है अपना रॉकिंग। अभी रॉकिंग मतलब रॉक स्टार। रॉकिंग में क्या रहेगा कि सीजरिंग में क्या हो रहा था कि दोनों एटम एक दूसरे के पास आ रहे थे, जिससे बॉन्ड एंगल दूर हो रहा था। मतलब ये एटम नज़दीक आ रहा है, दूसरा ये भी नज़दीक, एक दूसरे के सामने आ रहे हैं, तो बॉन्ड एंगल डिक्रीज हो रहा था। रॉकिंग में क्या रहता है, दोनों एटम का जो मोमेंट रहता है वो क्या रहता है, सेम डायरेक्शन में रहता है। जैसे ये भी इसी डायरेक्शन में जा रहा है तो ये भी इसी डायरेक्शन में जाएगा, थोड़ी देर बाद ये भी इसी डायरेक्शन में आएगा तो ये भी इसी डायरेक्शन में। तो इसके अंदर जो बॉन्ड एंगल रहता है दोनों के बीच में वो हमेशा कांस्टेंट रहता है। तो move in same direction both atom, तो इसको क्या बोलते हैं, रॉकिंग बोलते हैं। रॉकिंग कर रहे हैं एक ही डायरेक्शन में, तो इसको रॉकिंग बोलते हैं। इसमें बॉन्ड एंगल क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। फिर जो नेक्स्ट है वो क्या है, वेगिंग। अभी जो वेगिंग है, वेगिंग में क्या रहता है, पहले वाले में क्या देखा था, बॉन्ड का मोमेंट होता है इस तरह से, ये जैसे ये एटम है, ये दूसरा एटम, ये दूसरा एटम है, वो कभी यहाँ जाएगा वो तो कभी यहाँ आएगा वापस, तो इस तरह से मूव करते रहते हैं, जिससे क्या होता है बॉन्ड एंगल डिक्रीज होता है। बट अब हम पढ़ रहे हैं वेगिंग। वेगिंग में क्या रहेगा, ये थोड़ा अलग टाइप का है। जैसे सेंट्रल एटम है, इससे दूसरा ये एच एटम है, तो ये एटम या तो ऊपर की ओर आएगा या नीचे की ओर जाएगा, मतलब ऊपर या नीचे। पहले क्या रहता है वो यूं जा रहे थे, यूं और यूं जा रहे थे, बट ये क्या ऊपर नीचे होगा। तो सपोज करो दोनों एटम प्लस लिखा हुआ, मतलब दोनों एटम क्या ऊपर आ रहे हैं, दोनों एटम ऊपर आ रहे हैं, उसको बोलेंगे वेगिंग बोलेंगे। इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है ट्विस्टिंग। अब ये ट्विस्टिंग क्या रहता है, तो एक एटम तो ऊपर की ओर जाएगा, एक एटम तो नीचे की ओर जाएगा, तो एक ऊपर जा रहा है एक नीचे जा रहा है, तो इसको बोलते हैं ट्विस्टिंग बोलते हैं। तो देखो क्या लिखा है, one atom move up and other atom move move in down same plane के अंदर, उसी को हम क्या बोलते हैं, हम ट्विस्टिंग बोलते हैं। तो हमने क्या पढ़ा अभी, बेंडिंग वाइब्रेशन पढ़ा। बेंडिंग में हमने चार पढ़े, चार में कौन कौन से थे, एक सीजरिंग था, रॉकिंग था, फिर वेगिंग था और ट्विस्टिंग था। हमने स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन के बारे में पढ़ा। स्ट्रेचिंग में हमने एसिमेट्रिकल स्ट्रेचिंग और सिमेट्रिकल स्ट्रेचिंग। अभी मैंने स्ट्रेचिंग में बताया बॉन्ड लेंथ चेंज हो रही है, और मैंने जब आपको बेंडिंग वाइब्रेशन बताया तो उसमें क्या हो रहा है, बॉन्ड एंगल।
हम अब इंडक्टिव इफेक्ट के बारे में देखेंगे कि जो ये इंडक्टिव इफेक्ट है वो कैसे अफेक्ट करता है वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी को। अभी हमने वाइब्रेशनल फ्रीक्वेंसी सारी पढ़ी हमने, तो ये वाइब्रेशन फ्रीक्वेंसी को कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं, उसमें सबसे पहले इंडक्टिव इफेक्ट। तो इंडक्टिव इफेक्ट में क्या रहता है, एक प्लस आई ग्रुप रहता है, एक माइनस आई ग्रुप रहता है। तो जब प्लस आई ग्रुप जब किसी क-, किसी पे जुड़ते, ज़्यादा जुड़ते हैं, जैसे प्लस आई मतलब मिथाइल विथाइल ये सब ग्रुप जब ज़्यादा जुड़ते हैं, प्लस आई इफेक्ट बढ़ता है, तो उसके में क्या, क्या होगा कि लोअर वेव नंबर पर पीक आएगी। जैसे देखो यहाँ पे दो मिथाइल ग्रुप जुड़े इस कार्बोनाइल पे, तो इसकी पीक आ रही सत्रह सौ पच्चीस के करीब आ रही है। एक मिथाइल ग्रुप मैंने हटा दिया, मतलब क्या हुआ, प्लस आई इफेक्ट हटा दिया, तो सत्रह सौ चालीस की ओर आ रही है, मतलब वेव नंबर बढ़ रहे हैं। फिर मैंने दोनों मिथाइल ग्रुप हटा दिए, मतलब इंडक्टिव इफेक्ट में मतलब प्लस आई ग्रुप बिल्कुल बिल्कुल हटा दिए मैंने, तो सत्रह सौ पचास पे पीक आ रही है। इसी तरह क्या करेंगे, जो नेगेटिव आई ग्रुप वाले ग्रुप बढ़ते हैं तो पीक हमेशा आगे की ओर शिफ्ट होती है, मतलब हायर वेव नंबर पे आती है। जैसे इसमें एक क्लोरीन है तो सत्रह सौ बीस पे आ रही है, और दो क्लोरीन है तो सत्रह सौ चालीस पे आ रही है, चार क्लोरीन जुड़े हुए हैं, माइनस आई ग्रुप ज़्यादा जुड़े हुए हैं तो सत्रह सौ पचास पे आ रही है। तो मतलब माइनस आई ग्रुप बढ़ेंगे तो वेव नंबर हायर पे आएगी, प्लस आई ग्रुप बढ़ेंगे तो वेव नंबर लोअर पे आएगी। इतना ही ये फंडा याद रखना है। वैसे कि सब्जेक्टिव एग्जाम लेते हैं ना, वहाँ पे ये सब लिख सकते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आजकल ऐसा क्वेश्चन नहीं आते। दूसरा है फेमी रेजोनेंस। फेमी रेजोनेंस में क्या रहता है कि अगर कोई कार, कार्बन है उसके ऊपर एक हाइड्रोजन बॉन्ड ऐसे बना हुआ है सपोज करो, तो इसमें क्या पॉसिबिलिटी रहेगी, इसमें एक ही फंड, ये जो स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन एक ही रहेगा। पर अगर मैं यहाँ दो हाइड्रोजन लगा देता हूँ तो इसमें दो पॉसिबिलिटी हो जाएगी, सिमेट्रिकल स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन और एसिमेट्रिकल स्ट्रेचिंग वाइब्रेशन। तो जब number of multiple atom bond बढ़ जाते हैं तो उस केस में अलग-अलग तरीके के वाइब्रेशनल अपने को मिलते हैं। तो ये सब फेमी रेजोनेंस के अंदर आता है। मीजोमेरिक इफेक्ट में भी इसी टाइप का है। तो ये सब मीजोमेरिक इफेक्ट है, फेमी रेजोनेंस है, फील्ड इफेक्ट है, ये क्या क्या अफेक्ट करते हैं ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको ज़्यादा पढ़ने की बात नहीं, ज़रूरी नहीं है, क्योंकि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये सब नहीं पूछा जाता। अब जो हम पढ़ेंगे ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है calculate the fundamental absorption band. कितने एब्जॉर्प्शन बैंड आएंगे वो कैलकुलेट करना बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो इसका एक फॉर्मूला है, वो फॉर्मूला जैसे मैं GPAT में मैंने दो हज़ार अठारह में एग्जाम दिया था तब ऐसा क्वेश्चन आया था इसके ऊपर। तो क्वेश्चन ये था कि आपको एक एटम दे, दे देंगे, जैसे सी ओ टू दे दिया, तो इसका फंडामेंटल बैंड कितने रहेंगे I R के अंदर, वो कैलकुलेट करना है अपने को। तो इसके लिए फॉर्मूला क्या है, जब लीनियर मॉलिक्यूल है तो उसके लिए थ्री एन माइनस फाइव ये फॉर्मूला है। फंडामेंटल बॉन्ड कितने वो कैलकुलेट करना है बैंड। तो देखो ये C O two, C O two में टोटल एटम कितने तीन है, तो एन की जगह मान कितना पुट करेंगे, तीन का मान पुट करेंगे, तो थ्री थ्री मल्टी नाइन हो गए, माइनस फाइव बराबर चार आएंगे।
इसी तरह अगर मैं पूछूँ कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसके अंदर फंडामेंटल वाइब्रेशन कितने आएंगे, तो कितने एटम है, एक दो तीन चार। तो मैं क्या करूँगा, थ्री मल्टीप्लाई एन की वैल्यू फोर पुट कर लूँगा, माइनस फाइव कर लूँगा, तो कितने हो गए बारह में से पाँच के कितने बचे आपके सात। तो फंडामेंटल वाइब्रेशन या बैंड कितने आएंगे, सात आएंगे। इसी तरह ये तो हो गया किसका आ गया आपका लीनियर है। अब नॉन लीनियर मॉलिक्यूल है, जैसे कि साइक्लिक मॉलिक्यूल है, तो इसके फॉर्मूले में इतना ही चेंज है, यहाँ पे फाइव था तो यहाँ पे क्या आ गया सिक्स आ गया। जैसे कि ये बेंजीन है, सपोज करो सी सिक्स एच सिक्स है, तो इसमें टोटल कितने एटम हो गए, बारह हो गए। तो आप यहाँ थ्री एन का वैल्यू बारह पुट करोगे तो कितने आएंगे, thirty six, thirty six minus six हो जाएगा थर्टी फंडामेंटल बैंड आएंगे, एब्जॉर्प्शन बैंड आएंगे I R के अंदर। तो ये सब चीज़ें कैलकुलेट करनी पड़ती है। तो ऐसे ही एक मॉलिक्यूल दिया था वहाँ GPAT में कि इसके फंडामेंटल बैंड कितने आएंगे, तो मैंने देखा ये लीनियर है, लीनियर है तो कौन सा फॉर्मूला लगेगा, थ्री एन माइनस फाइव वाला, तो ये वैल्यू पुट की तो आंसर आ रहा था। अब हम आईआर का इंस्ट्रूमेंट देखेंगे कि आईआर के इंस्ट्रूमेंट में क्या-क्या पार्ट रहते हैं। ये एज ए थ्योरेटिकली ज़्यादा पूछा जाता है, जब आप एग्ज़ाम लिखते हो बी फार्मा का तो वहाँ पे ये क्वेश्चन आता है, इंस्ट्रूमेंट बताना आईआर के बारे में। तो आईआर में सबसे पहले क्या होता है कि रेडिएशन सोर्स होता है, जो आईआर बल्ब जिसको बोलते हैं, जो आईआर रेडिएशन को प्रोड्यूस करता है, जो रेडिएशन कहाँ जाती है, अपने सैंपल के ऊपर जाती है। तो जो आईआर का जो सोर्स रहता है वो तीन इंपॉर्टेंट सोर्स है। एक है नर्स ग्लोवर, जिस जो मिक्सर रहता है जर्कोनियम, थोरियम और यूटेरियम, इन तीनों का मिक्सर रहता है। तो ये नर्स ग्लोवर आपको याद रखना है। दूसरा है ग्लोबर, ये जो ग्लोबर है ये क्या silicon carbide rod, silicon carbide rod है। तीसरा है नाइक्रोम वायर। तो नाइक्रोम वायर को जब हीट करते हैं, एक फिलामेंट रहता है ये नाइक्रोम वायर का, इसको हीट करते हैं ट्वेल्व हंड्रेड से टू थाउजेंड सेंटी डिग्री सेल्सियस पे, तो डायरेक्टली क्या होता है, आईआर रेडिएशन प्रोड्यूस होती है। तो ये हो गया इसका सोर्स। तीन सोर्स है, नर्स ग्लोवर, ग्लोबर और नाइक्रोम वायर। अभी क्या है, ये कैसे आईआर प्रोड्यूस करते हैं, इसका भी एक पूरा थ्योरी रहती है, किस तरह से लाइट से जुड़े रहते हैं बल्ब और ये सब चीज़ें रहती है। तो ये जो लिखने वाले एग्जाम रहते हैं उसमें ये सब डिस्क्राइब कर सकते हैं। वैसे कॉम्पिटेटिव एग्जाम में सिर्फ इतना ही पूछेंगे आईआर का सोर्स कौन कौन सा है, जैसे यूवी का हाइड्रोजन ड्यूटेरियम ये सब लैंप आते हैं, तो वहाँ आईआर के भी ये पूछ सकते हैं। तीन ऑप्शन में यूवी के लैंप दे दें, चौथा आईआर का दे दें, फिर आपको पूछ लेगा आईआर का कौन सा है। इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। अगर आपको डिटेल में देखना है ग्लोबर, नाइक्रोम वायर और नर्स ग्लोबर क्या क्या होता है, कैसे ये काम करते हैं, तो इसके लिए मैं अलग से वीडियो बना सकता हूँ। मैंने ये एज ए कॉम्पिटेटिव एग्जाम के तौर पे ही ये बनाया था। इसके बाद मोनोक्रोमेट, मोनोक्रोमेटर, तो ये जो मोनोक्रोमेटर प्रिज्म या फिर ग्रेटिंग का बना रहता है, एल्यूमिनियम ग्रेटिंग का बना रहता है। अभी जो मोनोक्रोमेटर, इसका काम क्या है, जो पॉलीक्रोमेटिक रेडिएशन उसको मोनोक्रोमेट में क्या करना है, ट्रांसफ़र करना है, उस रेडिएशन को फिल्टर करना है उस रेडिएशन को, तो ये इसका रोल लेता है मोनोक्रोमेटर का। इसके बाद क्यूवेट, क्यूवेट मतलब वो चीज़ है जिसके अंदर हम सैंपल रखते हैं, जो सैंपल होल्डर है। तो ये जो आईआर के अंदर जो क्यूवेट बना रहता है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा एल्किली हैलाइड का बना रहता है। एल्किली हैलाइड किसको बोलते हैं, जैसे आपका सोडियम क्लोराइड, हैलाइड मतलब क्लोरीन, फ्लोरीन, ये सब आयोडीन, ये सब हेलाइड है। एल्किली मतलब सोडियम है, कैल्शियम है, ये सब क्या एल्किली मेटल है। तो एल्किली हेलाइड का बना रहता है, ये आपको याद रखना है। जैसे कि एन जो है वो रूटीन पर्पज़ में यूज किया जाता है, K B R most commonly use किया जाता है एनालिटिकल इंडस्ट्री के अंदर। कैल्शियम फ्लोराइड उन सैंपल के लिए यूज किया जाता है जिसके अंदर वाटर मॉइस्चर रहता है। सीजियम ब्रोमाइड भी है। तो ये बहुत सारे मतलब सैंपल होल्डर है जो किसके बने रहते हैं वो सब यहाँ लिखा हुआ है। तो आपको एल्किली हैलाइड मेटल याद रखना है। अभी जो इंस्ट्रूमेंट होता कैसा है वो देखते हैं अभी। देखो ये इंस्ट्रूमेंट जब अगर आप देखोगे तो देखो सबसे पहले क्या रहता है, सोर्स रहता है आईआर का, वो आईआर रेडिएशन प्रोड्यूस करता है। फिर ये आईआर रेडिएशन टेस्ट के अंदर जाती है और रेफरेंस के अंदर पास होती है। अब ये जो लाइट एब्जॉर्ब करेगी फाइनली फिर क्या होगा, ये फिर लाइट सैंपल से जैसे बाहर निकलती है तो ये मोनोक्रोमेटर के अंदर जाती है, फिर ये डिटेक्टर में जाती है। यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, हमने यूवी में क्या पढ़ा था, यूवी में हमने सोर्स देखा था आईआर यूवी का, उसके बाद सीधा मोनोक्रोमेटर था, फिर सैंपल था। पर यहाँ पे उल्टा है, यहाँ पे पहले लाइट पॉलीक्रोमेटिक रेडिएशन पास होती है सैंपल के अंदर, फिर जाती है मोनोक्रोमेटर के अंदर, फिर वो मोनोक्रोमेटाइज होती है, फिर डिटेक्टर पे जाती है। तो आईआर में क्वेश्चन पूछते हैं कि ये जो मोनोक्रोमेटर है कहाँ पे प्रेजेंट रहता है, तो ये सैंपल और डिटेक्टर के बीच में। पर अगर मैं पूछूँ यूवी में मोनोक्रोमेटर कहाँ रहता है, तो सोर्स और सैंपल के बीच में। तो ये एक डिफरेंस है, ये आपको याद करना है। अब हम देखेंगे डिटेक्टर कौन कौन से, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है। तो ये थर्मोकपल जो डिटेक्टर है ये है आईआर का इंपॉर्टेंट डिटेक्टर है। इसके अंदर क्या रहेगा कि देखो ये मेडअप रहता है, टू मेटल वायर का बना रहता है। अब रहता क्या है कि सेमी कंडक्टर मेटल वायर रहते हैं। तो अभी ये इसका एक जंक्शन रहता है जिसको बोलते हैं हॉट जंक्शन, एक ये जंक्शन रहता है जिसको बोलते हैं कोल्ड जंक्शन। ये दोनों वायर से अटैच रहते हैं ऐसे। अभी जो हॉट जंक्शन है इसके ऊपर आईआर रेडिएशन आके गिरेगी, सैंपल से पास होके मोनोक्रोमेटाइज होके इस हॉट जंक्शन से गिरेगी, और ये ठंडा वाला जंक्शन है तो यहाँ पे गर्म हो रहा है, यहाँ पे ठंडा, तो इनके बीच में जो टेम्परेचर डिफरेंस है उसी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहता है पोटेंशियल डिफरेंस से, उसी से अपना डेटा जनरेट हो जाता है आईआर का। तो इतना ही छोटा सा प्रिंसिपल है, आपको थर्मोकपल का याद रखना। थर्मोकपल मतलब कपल मतलब दो की जोड़ी है, थर्मो मतलब टेम्परेचर डिफरेंस, तो यहाँ पे ये मेजर करता है, इतना आपको पता होना चाहिए। इसके बाद दूसरा है बोलोमीटर। तो बोलोमीटर क्या रहता है, ये प्लेटिनियम की एक लेयर रहती है, प्लेटिनियम की एक प्लेट रहती है। अब होता क्या है इसके अंदर कि आईआर रेडिएशन प्लेटिनियम की लेयर के ऊपर पड़ती है, तो लेयर प्लेटिनियम की क्या हो जाएगी, हीट हो जाएगी। तो इसकी जो सरफेस जैसे हीट होगी तो सरफेस का टेम्परेचर चेंज हो जाएगा, जिससे क्या होगा, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस डेवलप होने लग जाएगा। तो वो जो इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस डेवलप होता है उसी को ही अपना डिटेक्टर क्या करता है, मेजर करता है। ये सिंपल सा इसका प्रिंसिपल है बोलोमीटर का। फिर है थर्मिस्टर। तो ये थर्मिस्टर क्या है, ये मेडअप रहता है, बना रहता है फ्यूज मेटल ऑक्साइड का बना रहता है। ये भी क्या करता है, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस मेजर करता है। जब आईआर रेडिएशन पड़ती है उसके ऊपर तो टेम्परेचर डिफरेंस आता है, जिससे इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस भी चेंज होता है और वो मेजर किया जाता है।
फिर नेक्स्ट जो डिटेक्टर वो है गोली न्यूमेटिक डिटेक्टर। इसके बारे में एग्जाम में पूछते हैं कि गोली न्यूमेटिक डिटेक्टर किसका है, वो आईआर का है। अब ये क्या रहता है कि ऐसा चैम्बर रहता है जिसके अंदर क्या रहती है, गैस भरी रहती है। गैस कौन सी, जीनोन। अब होता क्या है कि ये गैस भरी हुई पूरा पैक सिस्टम है पूरा, तो हो क्या रहा है कि इसके अंदर आईआर रेडिएशन जैसे आएगी तो इसमें हीट जनरेट होगी, तो हीट जनरेट होगी तो ये जो गैस के मॉलिक्यूल इनकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, तो जिससे क्या होगा, प्रेशर बढ़ जाएगा इस, इस पूरे सिलेंडर के अंदर। जब प्रेशर बढ़ेगा तो ये जो प्रेशर डिफरेंस जो चेंज हो रहा है, कितना प्रेशर चेंज हो रहा है, उसी के बेसिस पे डिटेक्टर डिटेक्ट करता है अपने कंपाउंड को। तो ये प्रेशर के बेसिस पे प्रेशर डिफरेंस को मतलब मेजर किया जाता है गोली न्यूमेटिक डिटेक्टर से। तो ये न्यूमेटिक का ये जो पी है, इस पी से याद रखना प्रेशर डिफरेंस चेक किया जाता है। थर्मिस्टर में क्या है, थर्मिस्टर रजिस्टर, तो रजिस्टेंस चेक किया जाता है। तो इस तरह आपको थर्मिस्टर पता चल गया। बोलोमीटर में भी क्या रेजिस्टेंस, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस मेजर किया जाता है। ऊपर वाला थर्मोकपल में क्या किया जाता है, दो मेटल वायर रहते हैं, दोनों को हीट किया जाता है, दोनों में हीट डिफरेंस की वजह से हम पोटेंशियल चेक करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है वो है पायरो इलेक्ट्रिकल डिटेक्टर। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ज़्यादा सेंसिटिव रहता है पायरो इलेक्ट्रिकल डिटेक्टर। तो ये जो है ना पायरो इलेक्ट्रिकल जो मटेरियल रहता है उनका बना रहता है ये। तो एग्जाम में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है कि कौन सा पायरो इलेक्ट्रिकल डिटेक्टर यूज़ किया, मटेरियल यूज़ किया जाता है पायरो इलेक्ट्रिकल डिटेक्टर बनाने के लिए। तो कौन सा मटेरियल है, वो है ट्राइग्लिसराइड सल्फाइड। तो ये जो ट्राइग्लिसराइड सल्फाइड है ये क्या है, पायरो इलेक्ट्रिकल मटेरियल है, इसको यूज़ किया जाता है इसके डिटेक्टर बनाने के लिए। तो ये आपको याद रखना है। इसमें भी क्या है, एक टेम्परेचर रहता है, उस टेम्परेचर जब वो अचीव हो जाता है उसके बाद सिग्नल आने लग जाता है। तो उस टेम्परेचर को बोलते हैं क्यूरी टेम्परेचर बोलते हैं, वो 49 डिग्री सेल्सियस रहता है। अगर ये सब डिटेक्टर के बारे में डिटेल में पढ़ना है तो आप मुझे कमेंट करके बताना, मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा अच्छे से। ये मेरे कॉम्पिटिटिव एग्जाम के जो नोट्स थे उसके ही वही मैं सीधा फ़ोटो खींच के आपको पढ़ा रहा हूँ। इसके बाद जो नेक्स्ट जो डिटेक्टर है वो है एफ टी आई आर। ये आपने ज़रूर सुना होगा, टोटल छः डिटेक्टर हमने पढ़े हैं। तो ये जो एफ टी आई आर है जिसको बोलते हैं Fourier transform infrared spectroscopy detector. तो पहले तो इसका नाम याद रखो क्योंकि एक नंबर के क्वेश्चन में यही आ जाता है, एफ टी आई आर का फुल फॉर्म क्या है, तो ये याद करना आपको। आल्सो इसको क्या बोलते हैं, मरकरी कैंडियम टेलिनियम ड्यूटेरियम बोलते हैं, ये डिटेक्टर का नाम है। इसका जो प्रिंसिपल है वो क्या है, इंटरफेरेंस है। तो ये इंटरफेरेंस के बेसिस पे काम करता है, ये आपको याद रखना है। तो ये भी क्या है, इसका एक डिटेक्टर है। तो हमने छः डिटेक्टर पढ़े, छः के नाम याद रख लो, F T I R, pyro electrical detector, new Golay pneumatic detector, thermistor, bolometer, और फिर हमने पढ़ा थर्मोकपल। फिर हमने जो सोर्स पढ़े थे, सोर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, नर्स ग्लोवर है, ग्लोबर है, नाइक्रोम वायर है, ये सोर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
इसके बाद हम देखेंगे कि आईआर के अंदर जो सैंपल बनाया जाता है वो सैंपल कैसे बनाया जाता है वो देखेंगे। तो देखो सैंपल कैसे बनाया जाता है आईआर के अंदर। अगर आपने IR spectroscopy use किया होगा तो उसमें आपने देखा होगा कि आईआर एक ऐसी टेक्निक है जिसके अंदर हम सॉलिड, लिक्विड, गैस ये तीनों टाइप के सैंपल हैंडलिंग कर सकते हैं। जैसे अब मैं बात करूँ यूवी की, तो यूवी के अंदर सिर्फ लिक्विड सैंपल ही जाता है, उसको डिजोल्व करके एक लिक्विड सैंपल डिटेक्ट किया जाता है। इसी तरह मैं अगर आपको बात करूँ एनएमआर की, तो एनएमआर के अंदर लिक्विड सैंपल ही जाता है। अगर मैं मास स्पेक्ट्रोस्कोपी की बात करूँ तो उसमें सॉलिड सैंपल, लिक्विड आप कुछ भी डाल सकते हो, पर उस, उस टेक्निक में क्या रहता है कि वो सैंपल ऑटोमेटिक वेपोराइज हो जाता है, गैस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है टेक्निक के अंदर। पर अगर मैं बात करूँ आईआर की, तो आईआर में आप लिक्विड, सॉलिड, गैस तीनों यूज़ कर सकते हो। अभी इसका रहता क्या, देखो मैंने बोला है कि आईआर का जो सैंपल होल्डर रहता है वो एल्किल हैलाइड का बना रहता है। तो अब देखो सॉलिड सैंपल क्या करते हैं, देखो सबसे पहले इसमें लिखा हुआ है कि one to two percent sample लेना अपने को, उसको मिक्स करना के बी आर. के बी आर क्या है, एल्किल हैलाइड का जो मतलब ये पाउडर है के बी आर, इसके अंदर मिक्स करना है, इसको ग्राइंड करना है छोटा छोटा। कितना ग्राइंड करना है, टू माइक्रो तक इसके पार्टिकल हो जाएँ। जैसे टू माइक्रो तक इसके पार्टिकल हो जाएंगे, फिर हम इसके ऊपर प्रेशर अप्लाई करेंगे। तो प्रेशर अप्लाई करेंगे तो fifteen thousand P C, P C P S I जितना प्रेशर अप्लाई करेंगे, जिससे क्या होगा, एक डिस्क बन जाएगा। मतलब ये ऐसे पाउडर दोनों को मिक्स किया, फिर प्रेशर अप्लाई किया तो एक डिस्क बन गई। डिस्क कहते हैं ना, जो ट्रांसपेरेंट ग्लास की तरह डिस्क बन जाएगी। उस ग्लास की जो डिस्क है इसके अंदर हम I R radiation पास कराते हैं और फिर अपना अपना सैंपल को मेजर करते हैं, मतलब जो भी अपना एनालिसिस करना है वो एनालिसिस करते हैं। तो एक ये तरीका है सॉलिड सैंपल को हैंडलिंग। अब ये दूसरा एक तरीका है जिसमें सॉलिड है मटेरियल को कैसे हैंडल किया जाता है, तो वो है अपना इसको कैसे करते हैं वो मैं बताता हूँ। जैसे अपना सॉलिड मटेरियल है उसको हम मिक्स करेंगे एक मोलिंग एजेंट के साथ। अब ये मोलिंग एजेंट क्या है, एक ऐसे एजेंट रहते हैं लिक्विड फॉर्म के ज़्यादातर रहते हैं। इसको क्या करता है, ये आईआर के सॉलिड सैंपल के साथ हम मिक्स करते हैं। तो ये जो मोलिंग एजेंट में क्या यूज़ किया जाता है, न्यूजोल यूज़ किया जाता है। ये न्यूजोल याद आपको याद रखना है क्योंकि ये Pharmacist जैसे एग्जाम में कई बार पूछा गया एग्जाम में ये question. Nujol as a moulling agent use किया जाता है। ये कहाँ पे यूज होता है, IR spectroscopy के अंदर सॉलिड सैंपल बनाने के लिए। तो जैसे हमने इस सैंपल के अंदर न्यूजोल मिक्स कर लिया, और न्यूजोल के सिवा और भी है, हेक्साक्लोरोडायोन है, क्लोरोफॉर्म कार, ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन ऑयल है, ये भी यूज़ किया जाता है। तो जैसे हमने मिक्स किया, मिक्स किया उसके बाद हमने क्या किया, इस टाइप का एक पेस्ट टाइप का बन जाएगा ये सॉलिड मटेरियल। फिर हम क्या करेंगे, ये जो पेस्ट है इसको दो एन ए सी एल की डिस्क लेंगे, ये डिस्क होती है हमारे लैब में, फिर ये दोनों डिस्क के बीच में सैंपल अपना रख लेंगे। फिर यहाँ इस डिस्क के अंदर हम आईआर रेडिएशन सीधा क्या करेंगे, पास कराएंगे। तो इस टाइप से हम क्या करते हैं, हम सैंपल बनाते हैं आईआर के लिए, ठीक है। और कौन कौन सा सॉल्वेंट आईआर में यूज़ किया जाता है, तो क्लोरोफ्लोरो कार्बन, टेट्राफ्लोरोकार्बन, क्लोरोफो, क्लोरोफॉर्म यूज़ किया जाता है। ये सब सॉल्वेंट यूज़ किए जाते हैं।
तो अभी हमने सॉलिड सैंपल कैसे हैंडलिंग करते हैं आईआर में ये पढ़ा। अब हम देखेंगे लिक्विड सैंपल कैसे हैंडलिंग करते हैं। तो ये बड़ा सिंपल है कि जैसे कि दो एन की प्लेट रहेगी, ये एन की प्लेट है, इसके ऊपर हम लिक्विड का ड्रॉप डाल देंगे सैंपल का, फिर उसके ऊपर दूसरी एन की प्लेट डाल देंगे, फिर हम इसको आईआर से पास कराएंगे। इसी तरह मैं पूछूं कि गैस सैंपल को कैसे हैंडलिंग करेंगे, तो एक छोटा सा ऐसा चैम्बर रहता है जो वो किसका बना रहता है, के बी आर का या एन किसी का बना रहेगा, दस सेंटीमीटर इसकी विड्थ पूरी ऐसी रहती है। तो इसके अंदर क्या करते हैं, पूरा पैक सिस्टम रहता है, इसके अंदर अपना जो गैस सैंपल भरा जाता है गैस, फिर उसको हम क्या करते हैं आईआर से उसको डिटेक्ट करते हैं। तो इतना कोई नहीं पूछता, जैसे आपको मोलिंग एजेंट मुझे आपको बताना था इसलिए मैंने वो पूरा सैंपल वाला बताया आपको। फिंगरप्रिंट रीजन के बारे में आपको बता चुका हूँ, पर आपको फिंगरप्रिंट रीजन की सिर्फ रेंज याद रखनी है वो कितनी है, तो आपको याद रखनी है four hundred centimetre inverse to fifteen hundred. और फिफ्टीन हंड्रेड से फोर थाउजेंड के बीच में किसकी आती है, फंडामेंटल फंक्शनल ग्रुप डिटेक्शन वाली रेंज है, इसे आपको याद रखना है। कुछ फंक्शनल ग्रुप की रेंज है आईआर की, वो आपको याद रखना है। जैसे कि कार्बन और आयोडीन का जो बॉन्ड है ये एक फंक्शनल ग्रुप है, इसकी जो पीक आती है कहाँ पे आती है, किस वेव नंबर पे आती है, तो 500 सेंटीमीटर इनवर्स पे आती है। फिर ब्रोमीन है तो इसकी 600 के करीब आ जाएगी, क्लोरीन है तो उसकी 600-800 के बीच में आती है, फ्लोरीन है तो उसकी ग्यारह सौ हज़ार से चौदह सौ के बीच में आती है। देखो यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जैसे बढ़ रही है तो इसकी पीक भी हायर वेव नंबर की ओर आती है, जो मैंने अपने मैंने आपको इंडक्टिव इफेक्ट बढ़ता है तो वहाँ पे मैं आपको ये बता चुका था। इसी तरह का कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड है तो आईआर के अंदर पीक कहाँ पे आएगी, तो सात सौ पचास से ग्यारह सौ के बीच में आएगी, ये आपको याद रखना है, इलेवन हंड्रेड के बीच में आएगी। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं इनके ऊपर, इसलिए मैं ये चीज़ बता रहा हूँ। जैसे डबल बॉन्ड है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है तो सोलह सौ बीस से सोलह सौ सत्तर के बीच में पीक आती है। इसी तरह कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड या कार्बन नाइट्रोजन ट्रिपल बॉन्ड है तो ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है, तो इसकी रेंज है इक्कीस सौ से बाईस सौ पचास, दोनों की सेम रेंज आती है। ट्रिपल बॉन्ड की कहाँ पे आती है, इक्कीस सौ से बाईस सौ पचास के बीच में, ये आपको याद रखना है। फिर आपको ये कार्बोनाइल ग्रुप है, सी डबल वाले ये वाले ग्रुप, ये जो ग्रुप है ये एसिड के अंदर रहता है, जैसे कार्बो कार्बोक्सिलिक एसिड उसके अंदर भी रहते हैं, तो ये कार्बोक्सिलिक एसिड है तो इसके अंदर जो पीक आएगी इसकी सोलह सौ पचास में आएगी पीक। फिर मैं पूछूँ ये कीटोन के अंदर भी ये ग्रुप रहते हैं, तो जब ये कीटोन के अंदर जो ग्रुप रहते हैं उसकी पीक आती है सत्रह सौ, आप बीस याद रख लो, एग्जैक्ट याद नहीं रहेगी रेंज आपको, सत्रह सौ बीस याद रखो। फिर आपको क्या करना है कि एल्डिहाइड, तो कीटोन के बाद एल्डिहाइड है, तो एल्डिहाइड जैसे एल्डिहाइड आपको सी एच ओ है, सी एच ओ ये एल्डिहाइड है, तो इस एल्डिहाइड की पीक आती है सत्रह सौ चालीस, मतलब सत्रह सौ बीस से हमने बीस बढ़ा दी तो सत्रह सौ चालीस। फिर है एस्टर, तो एस्टर की कहाँ पे आती है सत्रह सौ पचास। तो करना क्या आपको, सबसे पहले सोलह सौ पचास याद रखनी है एसिड कार्बोनाइल ग्रुप की पीक, फिर आपको कीटोन की डालनी है, कीटोन की जस्ट इसके आपको बढ़ाना है सत्रह सौ बीस, हंड्रेड के करीब आपको नंबर बढ़ा देना है। फिर ट्वेंटी बढ़ाना है एल्डिहाइड के लिए, फिर दस बढ़ाना है आपको एस्टर के लिए। तो ये एग्ज़ाम में कई बार एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है इनके पीक के ऊपर, और जब ये क्वेश्चन आएगा तो मैं डेफिनेटली कह रहा हूँ जिन लोगों ने पढ़ा है वही कर पाएंगे, और वो काफ़ी अच्छा लगता है जब ऐसे क्वेश्चन हमने पढ़ा है और ये क्वेश्चन एग्ज़ाम में आ जाए। अब जो मैं रेंज बता रहा हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्ज़ाम में आई हुई है। जैसे ये कार्बन हाइड्रोजन की रेंज, दोनों ये कार्बन और हाइड्रोजन बॉन्ड है, पर ये कौन सा एलिफेटिक बॉन्ड है, मतलब कि लीनियर चेंज है, वहाँ पे कार्बन हाइड्रोजन का बॉन्ड है। तो इसकी पीक आईआर में कहाँ पे आएगी, तो सत्ताईस सौ से तीन हज़ार, मतलब twenty seven hundred to three thousand centimetre inverse पे आएगी। अगर मैं पूछूं ये सी एच बॉन्ड एरोमेटिक है, मतलब बेंजीन के ऊपर है या फिर कोई साइक्लिक कंपाउंड के ऊपर ये ग्रुप है, तो इसकी रेंज कहाँ पे आएगी, थ्री थाउजेंड से थर्टी वन हंड्रेड के बीच में आएगी। तो ये आपको याद रखना है आईआर स्पेक्ट्रा के अंदर, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ है कि सी एच एरोमेटिक की पीक कहाँ पे आएगी, तो तीन हज़ार से इकतीस सौ के बीच में। फिर ये फिनोल की, ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ है, फिनोल मतलब ओ एच की। तो ये जो फिनोल की जो है, ये बेंजीन रिंग है, ये जो फिनोल है इसकी रेंज कहाँ आती है, तो सबसे हाईएस्ट में फिनोल की आती है वो है सैंतीस सौ, क्योंकि आगे चार हज़ार के बाद तो ख़त्म हो जाती है रेंज आईआर की, तो से सैंतीस सौ यहाँ पे फिनोल की आती है। फिर एन एच, एन एच जो अमीनो ग्रुप वाले रहते हैं, एन एच की पीक आती है तैंतीस सौ के करीब आती है, ये आपको याद रखना है। एसिड क्लोराइड की एग्जाम में पूछ सकते हैं, ये अठारह सौ के करीब इसकी पीक आती है। तो ये पीक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नीचे वाली सी एच की, ओ एच की, एन एच की और कार्बोनाइल की, एसिड हाइड्रे एनहाइड्राइड की और ट्रिपल बॉन्ड की, इसको तो आप याद कर ही लेना और एग्जाम में पूछते ही हैं इनके बारे में। फिर हम देखेंगे कि आईआर की एप्लीकेशन क्या है, तो identification of functional functional group. तो फंक्शनल ग्रुप का ही अभी अभी हम पीक देख रहे थे, जितनी भी ये पीक देख रहे थे किसकी देख रहे थे, फंक्शनल ग्रुप की ही देख रहे थे। डिटेक्शन ऑफ इम्प्योरिटी, तो होगा क्या कि आपको पता है कि मेरा पैरासीटामोल का आईआर का स्टैंडर्ड स्पेक्ट्रा कुछ इस टाइप की पीक आ रही है, तो मैं आपको एक सैंपल ला के दूंगा, मैं बोलूँगा ये पैरासीटामोल है, इसका आप आईआर निकालोगे, फिर उसका आईआर का स्पेक्ट्रा आप मैच करोगे इस पुराने वाले जो स्टैंडर्ड वाले पैरासीटामोल से, तो आपको पता चल जाएगा कि आपका जो कम जो मटेरियल है कितना प्योर है। तो प्योरिटी अगर इम्प्योर है तो इम्प्योर की एक अलग से पीक आ जाएगी, तो ये प्योरिटी पता करने में भी इसका यूज है। फंक्शनल ग्रुप डिटरमाइन तो आपको पता चल गया, कंपाउंड का आइडेंटिफिकेशन करने में भी, और कोई प्रोसेस रिएक्शन है, मतलब कोई आपने रिएक्शन कराई है केमिस्ट्री के अंदर, जैसे ए रिएक्शन और बी रिएक्शन हो रही है, इसके बीच में कोई एक इंटरमीडिएट बनेगा, फिर फाइनल प्रोडक्ट बनेगा। तो आप जैसे ट्वेंटी आवर की रिएक्शन है तो आप दस आवर के बीच में छोटा सैंपल निकालो आईआर में चेक करो, फिर आप देखो कि ये पुरानी पीक है, ये दोनों मर्ज हुई कि नई पीक आ रही है कि नहीं आ रही, वो सब हम प्रोग्रेस ऑफ रिएक्शन का प्रोग्रेस भी हम चेक कर सकते हैं। तो ये सब आईआर की एप्लीकेशन है। तो फाइनली अपना आईआर ख़त्म हो गया है। एक साथ मैंने मेरे नोट्स से आईआर पढ़ा दिया आपको। कुछ और अच्छे से मैं पढ़ा सकता था, जैसे कि डिटेक्टर को और अच्छे से डिटेल में बता सकता था, जो सोर्स थे उसको डिटेल में बता सकता था, कुछ छोटी मोटी चीज़ें और अच्छे से बता सकता था। बट अभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए ये सफिशिएंट है। इसको दो तीन बार आप याद कर लोगे तो आपको अच्छे से याद हो जाएगी। फिर भी अगर आपको अच्छे से जानना है डिटेक्टर के बारे में तो आप कमेंट करके बताना, मैं फिर से वीडियो अपलोड करूँगा पीपीटी के साथ। थैंक यू सो मच मेरा वीडियो देखने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.